अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं इंडिया में, अगर आप किसी कैटेगरी से आते हैं, मान लो किसी भी कैटेगरी से आते हैं, ई डब्ल्यू एस से आते हैं या फिर ओ बी सी से आते हैं या फिर S C S S C से आते हैं, एस टी से आते हैं या फिर आप किसी फिजिकल हैंडीकैप की कैटेगरी में आते हैं, तो यूजीसी ने एक इम्पोर्टेंट गाइडलाइन निकाली है जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा, मतलब उन बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा महत्व रखती है उनके सिलेक्शन में। पहला पॉइंट ये है कि देखो, उन्होंने यूजीसी ने बोला है कि भाई भर्ती में आरक्षण के अनुरूप अब कैटेगरी को भी करना होगा शामिल। कि ये नहीं है कि भाई देखो मान लो आप मान लो किसी को किसी मतलब सब्जेक्ट में एक रिक्रूटमेंट है तो वही आपने जनरल की कर ली, फिर फिर आपने मान लो आ, दूसरा सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट की वो भी जनरल की कर ली, तीसरा की वो भी जनरल की, हर सब्जेक्ट में आपने एक एक रिक्रूटमेंट की सब जनरल में रिक्रूटमेंट कर ली, तो फिर जो जितने ओबीसी के, एससी के, ईडब्ल्यूएस के, एसटी के जो बच्चे हैं वो कहाँ गए, उनके लिए रिजर्वेशन क्यों नहीं? तो ये यही बात यूजीसी ने बोली है। यूजीसी ने बोला है कि भाई अब जो यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेज को ना रोस्टर प्रणाली फॉलो करनी होगी। रोस्टर का मतलब होता है मेरिट। मेरिट का मतलब यहाँ पे ये है कि जो बच्चा रिजर्व कैटेगरी में आता है तो उनको भी चांसेस मिलेंगे। मतलब रिक्रूटमेंट में आप पहले उन्हें उन्हें डिवाइड करोगे। मान लो जितनी भी आपकी रिक्रूटमेंट है, सपोज आप आप सौ रिक्रूटमेंट कर रहे हो और बीस आप सब्जेक्ट में रिक्रूटमेंट कर रहे हो, तो एक हिसाब से तो कायदे से मान लो आपने सौ में से अस्सी जनरल के निकाल दी। अब यहाँ पे ये है कि आपको ना चालीस निकालनी पड़ेंगी जनरल की, दस निकालनी पड़ेंगी ई डब्ल्यू एस की, बाकी और सत्ताईस निकालनी पड़ेंगी ओ बी सी की। फिर उस हिसाब से आपको वैकेंसी निकालनी पड़ेगी, आपको रोस्टर फॉलो करना पड़ेगा। अगर रोस्टर नहीं फॉलो किया तो आप पे एक्शन लिया जाएगा। अब यहाँ पे धांधली क्या हो रही है, मतलब आ, अब मतलब ये हो रहा है कि भाई यूजीसी ने बोला कि भाई रोस्टर आपको आपको फॉलो करना है, इकतीस जुलाई तक आपको रोस्टर फॉलो करना है। अब रोस्टर की डिटेल भेजने के लिए इनके पास जो राज्य की यूनिवर्सिटी हैं, स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, निजी यूनिवर्सिटी हैं, इनके पास वो डेटा ही नहीं है क्योंकि उन्होंने इस हिसाब से भर्ती ही नहीं की। तो अगर उन्होंने भर्ती रोस्टर के अनुसार भर्ती नहीं की तो अब आ, उस हिसाब से उनको डेटा तो भेजना, तो डेटा वो उनको तैयार कराना पड़ेगा। अब डेटा तैयार कराना पड़ेगा तो अब देखो क्या होता है। अब यहाँ पे ये बोल रहे हैं ना सर्कुलर के रोस्टर में सामान्य S C S T O B C W S के साथ साथ पी डब्ल्यू डी कैटेगरी को भी शामिल करना होगा कि भाई कि, कितने लोग तो आपने जनरल के लगा रखे हैं, कितने लोग आपने एस सी के लगा रखे हैं, कितने ई डब्ल्यू एस के लगा रखे हैं, कितने एस टी के लगा रखे हैं, कितने ओ बी सी के लगा रखे हैं, कितने पी डब्ल्यू डी के लगा रखे हैं। तो आपको सबका एक डेटा बनाना पड़ेगा। नियम क्या कहता है कि रिक्रूटमेंट का नियम क्या कहता है? रिक्रूटमेंट का नियम ये कहता है कि जी अगर आप कोई सब्जेक्ट में रिक्रूटमेंट करते हो तो मिनिमम तीन असिस्टेंट प्रोफेसर रखोगे।
तीन असिस्टेंट प्रोफेसर रखोगे, दो एसोसिएट प्रोफेसर रखोगे, एक प्रोफेसर रखोगे। छः तो कम से कम आपके पास बंदे होने चाहिए। तीन असिस्टेंट प्रोफेसर, दो एसोसिएट प्रोफेसर और एक एक प्रोफेसर। और टीचर स्टूडेंट का रेशियो वन वन टेन होना चाहिए। वन टेन का मतलब ये है कि भाई अगर दस स्टूडेंट तो एक असिस्टेंट प्रोफेसर या एक मतलब होना चाहिए। अगर आपके पास सौ स्टूडेंट है, एक किसी मान लो फ़र्स्ट ईयर में साठ बच्चों का एडमिशन हुआ, सेकंड ईयर में साठ बच्चों का एडमिशन हुआ, तो वहाँ पे बारह असिस्टेंट प्रोफेसर मतलब वहाँ पे छः असिस्टेंट प्रोफेसर होने चाहिए, चार एसोसिएट प्रोफेसर होने चाहिए, दो प्रोफेसर होने चाहिए, इस तरह से होने चाहिए। और ये यूजीसी ने बोला है। अब आप इस तरह से जाके देखोगे तो कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ में जाके देखोगे तीन सौ तीन सौ बच्चे हैं, टीचर वहाँ पे कुल में पंद्रह हैं, कुल में दस हैं, कुल में आठ हैं, और प्राइवेट में तो और भी बुरा हाल है। अब कई बार क्या होता है कि भाई लूप होल के लिए ये कई बार रिक्रूटमेंट में ये कहते हैं कि भाई बंदे वो नहीं मिले, हमें सही नहीं मिले, तो बंदे सही नहीं मिले तो आपको छः महीने के बाद दोबारा रिक्रूटमेंट करना पड़ेगा। ये इन्होंने बोला है कि भाई, और जिन्होंने 2018 के के अनुरूप पीएचडी कर रखी है उनको वैलिड करना है, नेट लेना है। अब ये रिक्रूटमेंट के जो ऑर्डर है ना, ये सख्ती से दे दिए गए हैं कि भाई आपको मानना ही मानना है। ये पहले 2019 से बात हो रही है, अब ये सख्ती से क्यों माननी पड़ रही है कि भाई गवर्नमेंट एक तो मेजोरिटी में नहीं है, मेजोरिटी में नहीं है तो जो विपक्ष है वो पहले ही कह रहा है कि भाई गवर्नमेंट भर्ती नहीं कर रही, भर्ती नहीं कर रही तो क्या कर रही है गवर्नमेंट? गवर्नमेंट भर्ती नहीं, आप मतलब किसी भी स्टेट में जाके देखो लोगे तो देखोगे तो टीचर्स की रिक्रूटमेंट नहीं हो रही इतनी, टीचर्स की रिक्रूटमेंट नहीं हो रही तो क्या है, अब जो विपक्ष है वो बोलेगा कि हम आएँगे तो हम ऐसे भर्ती कर देंगे, वैसे भर्ती कर देंगे, तो उससे उससे क्या इम्पैक्ट आएगा? उससे जब अब जो ये यहाँ पे स्टेट के इलेक्शन होने वाले इधर उधर तीन चार जगह स्टेट के इलेक्शन होंगे, यू मतलब हरियाणा में होंगे, महाराष्ट्र में होंगे और एक जगह और होंगे, मतलब जो स्टेट के इलेक्शन होंगे झारखंड में होंगे, तो उसका इम्पैक्ट ये पड़ेगा कि यहाँ पे ये गवर्नमेंट हार सकती है, बिहार में भी होंगे इलेक्शन। तो इस इस चक्कर में ना ये चाहते हैं कि भाई रिक्रूटमेंट पे होल्ड बने, रिक्रूटमेंट ट्रू एंड मतलब फेयर लगे। ये नहीं है कि भाई आप रिक्रूटमेंट तो कर रहे हो फिर उसमें और धांधली आ रही है, पहले ही गवर्नमेंट फंसी हुई है कहीं नीट के चक्कर में, कहीं किसी चक्कर में, तो इस चक्कर में वो दोबारा फंसना नहीं चाह रही, तो इसलिए इन्होंने ये गाइडलाइन निकाली इकतीस जुलाई। तो अब आपको देखने को मिल जाएँगे अगस्त से ना, अगस्त से या मैक्सिमम सितंबर से आपको ना जो यूनिवर्सिटीज़ है उनमें भी आपको असिस्टेंट प्रोफेसर की रिक्रूटमेंट निकल आ, मिल जाएँगी। तो आप अगर पेपर वगैरह लिख रहे हैं तो अपने पेपर वगैरह लिख लीजिए, या फिर आप, आप कोई बुक वगैरह लिख रहे हैं तो वो अपनी पब्लिश करा लीजिए ताकि आपको फ़ायदा हो जाए। और आपकी कोई क्वेरी तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। इस वीडियो में इतना ही। Thanks, have a nice day.